देश में लोक्टाउं के बाद भी करोना वाइरस अपना सर दिखा रहा है जिससे करोना संक्रमित मरीजों की संख्याल लगाता बढ़ती जा रही है अब अमारे देश में गर्मियों का मौसम शुरू हो चुका है जिसके बाद गर्मी का प्रकूप भी बढ़ने लगा ऐसे में यह सीयो कूलर की जरूरत महसूस होने लगी है लोक्टाउं के कारण सबी लोग अपने घरों में गर्मी से तो चूच रहे हैं लेकिन वे अपने इस्यों कूलर नहीं चला रहे है तरस सोशल मीडिया में मैसेच काफी वाइरल हो रहा है उसमें बताया चारा है कि इस्यों कू एसे में इस खबर के अंदर किते सचाहिए आईए आपको इस वीडियो की जरीए बताते हैं जिहां एसी से भी करोना वायरस पहल सकता है लेकिन सारे एसी से नहीं सिर्फ एसे जगा जहां सेंट्रलाइज एसी लगा हो एक्सपर्ट के मुताबित खासकर ओफिसे एसी लगा हो उससे करोना वायरस फैलने का खत्रा आजादा होता है लेकिन अपने घर के एसी में करोना वायरस फैलने का खत्रा नहीं है तो उससे कमरे की हवा उसी कमरे तक रहेगी और इससे करोना वाइरस के संक्रमेंट का खत्रा नहीं होगा अब AC से कैसे वाइरस फैल सकता है चलिए आपको बताते हैं विशेशग्यों के अनुसार खरों में लगे ACO कूलर के कारण करोना वाइरस का खत्रा नहीं है लेकिन सारजनिक स्थलो पर अस्तमाल किये जा रहे ACO कूलर से करोना वाइरस फैल सकता है वहीं कौन सा AC सबसे ज़्यादा खत्रानाक है इसके वारे में भी हम आपको बताते हैं अधितर विशेशग्यों का मानना है कि आफिस में प्रयोग किया जाने वाला सेंट्रलाइट यूनिट AC इससे सबसे ज़्यादा वाइरस फैल सकता है यदि इसकी प्रयदी में संक्रमित करोना व्यक्ति मौजूद हो तो सेंट्रलाइज एरिया कंडिशनर सिस्टरम द्वारा रिसाइकल हो रही हवा में वाइरस किसी तरह पहुँच गया तो इससे संक्रमिन हो सकता है अधिकतर सरकारी का रिल्यो पैंकों में इसी प्रकार के AC का इस्तमाल होता है जिस पर रोक लगाने की बेहर जरूरत है अगर यह साइकलिंग ठीक नहीं होती तो इससे क्या बड़ा खत्रा हो सकता है चले आपको बताते हैं अधित्त विशेशग्यों का मानना है कि यदि कमरे में AC से निकलने वाली हवा की रिसाइकलिंग ठीक धंक से नहीं हुई तो ये खतनाक रूप ले सकती है उनके अनुसार कमरे में हवा का निकास बाहर नहीं हो पाया और बाहर से हवा अंदर नहीं आ पाई तो इससे वायरस को फैलने का मौका मिलेगा ऐसी में उन्होंने लोगों से AC से बचने की सला दी है क्या आपको पता है कि अस्पताल में भी सेंट्रलाइज AC बंद किये जा चुके हैं जिन अस्पतालों में करोना वायरस के मरीजों को भरती किया जा रहा है उनमें सेंट्रलाइज AC बंद किये जा रहे हैं और उनकी जगा विंडो AC लगाय जा रहे हैं इस मामले में एम्स के निर्देशा डोक्टर गलेरिया के मुताबित अस्पतालों में AC भी जरूरी है क्योंकि जैसे ऐसे गर्मी बढ़ेगी टॉक्टर्स और हेल्थ केर वरकर्स की परिशानी भी बढ़ेगी क्योंकि वो सभी PPI पहन कर मरीजों का इलाच करते हुए नजर आते हैं जिससे वो गर्मी में पसीना पसीना हो जाते हैं अगर इतनी गर्मी में बिना AC के मरीज देखना पड़ेगा तो एक बड़ी समस्या खड़ी होगी तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह के AC का इस्तमाल करने से फैल सकता है करोना वायरस ऐसी ही अगर आपको बाकी बड़ी खबरे जाननी है तो चुड़े रहिए इंस्टाफेट के साथ धन्यवाद